29 जून से शुरू हुई बाबा बर्फानी की यात्रा में अब तक करीब 2 लाख से ज्यादा लोगों ने दर्शन कर लिये हैं देश भर से रोजाना हजारों श्रधालू बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए जा रहे हैं आपको बता दे कि 11 जुलाई को अमनात यात्रा पर जा रही एक बस पर आतंक्यों ने हमला कर दिया था जिसमें 7 लोग मारे गए थे बावजूद इसके अमनात यात्रा पर कोई असन नहीं देखने को मिला है बाबा के दर पर जाने वाले शरधालू फूरे जोश के साथ दर्शन के लिए जा रहे हैं दर्शन के लिए जा रहे लोगों में उत्सा को देखते हुए प्रशासन को उमीद है कि साल तमाम परिशानियों के बावजूद रिकॉर्ड तोड़ शर्धालू अमननात पहुंचेंगे बाबा के दर्बार में जाने का जुनून लोगों में सकद्र है कि ततकाल पंजिकरन केंद्रों पर अभी भी हजारों की संख्या में शर्धालूओं की भीड लगी हुई है यात्रा के लिए पहल गाम और बालताल ट्रेक पर मौसम अनुकूल बना हुआ है लेकिन आने वाले दिनों में यहां के अधिकांश हिसों में बारिश की भविश्वानी से यात्रों की परिशानी थोड़ी बढ़ सकती है